So hello guys welcome to the Be Sports. ऐसा बात करेंगे Hero ISL के बारे में। तो आईएसएल में कल था match North East versus Mumbai and ये मैच ड्रॉ में एंड हुआ है अगेन लाइक you know अभी ये हो गया है कि लास्ट छह मैचेस में ना ही नॉर्थ ईस्ट ने कोई मैच जीता है एंड ना ही मुंबई ने कोई मैच जीता है। मुंबई के लिए डेफिनेटली बहुत ज़्यादा टफ टाइम जा रहा है करेली, क्योंकि अगर हम लोग कल का मैच देख ले तो वो लोग जीत रहे थे ये मैच एंड उनको एक पेनल्टी मिला जो कि पेनल्टी था यानी काफी डिबेटेबल लगा मुझे, तो खैर नहीं लगा, बट एक्चुअली अगर मैं सच बताऊं तो फर्स्ट लुक में तो मुझे भी लगा कि क्लियर पेनल्टी था, बट ऐसे अगर हम लोग डिसीजंस को देखें ना तो अगर वीआर ना हो तो ऐसे डिसीजंस को हंड्रेड परसेंट क्लैरिटी के साथ देना अपने आप में बहुत चैलेंजिंग होता है। तो यहाँ पे मैं रेफरी का कोई भी गलती नहीं दूंगा क्योंकि ये, ये पॉसिबल ही नहीं है ह्यूमन आइज के लिए कि उस एंगल से देखना है। रेफरी के लिए वो एंगल बहुत ही ऑड एंगल था एंड दूर से देख के वही लग रहा था कि यार हाँ विक्रम प्रताप सिंह के ऊपर फाउल हुआ है एंड वो जेन्युइन पेनल्टी था, बट कहीं ना कहीं वो पेनल्टी थोड़ा सा अर्न मैं बोलूंगा विक्रम प्रताप सिंह के लिए था एंड ये उनका ही क्रेडिट जाएगा। एंड उसके बाद अहमद जाहू वैसे भी उनके एक्सपर्ट है तो उन्होंने बहुत ही कमाल का एक you know penalty लिया जिसमें गोलकीपर का कुछ किया नहीं जा सकता, मतलब गोलकीपर कुछ कर ही नहीं सकता वहां पे। एंड फर्स्ट हाफ में तो खैर बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस था उनके तरफ से, बट सेकेंड हाफ में नॉर्थ ईस्ट ने गाला की पेस पकड़ा एंड नॉर्थ ईस्ट ने भी गोल कर दिया, मोहम्मद इरशाद ने गोल किया जो कि काफी अच्छा गोल था। एंड एंड में आते आते अमर रनवाड़े को रेड कार्ड मिला जो कि काफी डिजर्विंग ही था मैं बोलूंगा। एंड मेरे हिसाब से लाइक ओवरऑल नॉर्थ ईस्ट के लिए परफॉर्मेंस तो वाइज काफी अच्छा है क्योंकि लाइक मार्सिलिनो का एंट्री स्क्वाड में उनके टीम को काफी ओवरऑल बैलेंस बना देता है अटैक में स्पेशली। एंड मार्को शैनेक नो डाउट मतलब काफी टैलेंटेड प्लेयर एंड मैं पर्सनली अभी तो खैर मतलब you know Federico Gallego and Marco Stanic का कॉम्बिनेशन देखना चाहता हूँ, मतलब एकदम ही नेक्स्ट लेवल कॉम्बिनेशन बनेगा ये क्योंकि लाइक दोनों ही बहुत ही अटैकिंग माइंडेड प्लेयर है। एंड अगर नॉर्थ ईस्ट अपने डिफेंस को थोड़ा सा और ज्यादा स्टेबलाइज करके खेल पाते तो डेफिनेटली बहुत बहुत कुछ कर सकता है ये स्क्वाड। एंड अगर यही जो गेम जो नॉर्थ ईस्ट कल you know second half में खेल रहे थे या फिर लास्ट दो मैचेस से नॉर्थ ईस्ट जो गेम है वो सेकंड हाफ में अच्छा खेल रहे हैं बट फर्स्ट हाफ में उनका गेम काफी ज्यादा एवरेज है, अगर यही चीज वो लाइक you know starting से कर पाते तो डेफिनेटली वो जीत सकते हैं मैचेस। एंड मुंबई के लिए लाइक फर्स्ट पोजीशन में रहना ये अभी तो खैर काफी टफ है, मतलब नंबर वन पोजीशन में वापस जाना उनके लिए बहुत टफ होने वाला है क्योंकि लाइक एटीके मोहन बगान, जमशेदपुर, हैदराबाद, चेन्नई तक लाइक फर्स्ट पोजीशन के लिए काफी टक्कर वाला कंपटीशन दे रहे हैं। केरला तो खैर है ही, केरला मतलब you know number one के लिए सबसे मेजर कंटेंडर इस साल, जो कि देख के भी अच्छा लग रहा है कि finally Kerala you know number one position के लिए काफी टाइम बाद मेरे हिसाब से फर्स्ट टाइम इतना you know तगड़ा कंपटीशन दे रहे हैं। एंड uh, देखते हैं कि नेक्स्ट मैचेस में नॉर्थ ईस्ट एंड मुंबई का परफॉर्मेंस कैसे रहता है। सर बात करते हैं आज के मैच के बारे में, तो आज है southern derby Chennai versus Bangalore, एक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है क्योंकि लाइक बैंगलोर का अगर हम लोग गेम देख ले तो ठीक ठाक है, बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है बट बहुत खराब भी नहीं है। एंड बैंगलोर धीरे धीरे स्क्वाड को बिल्ड कर रहा है, यंग प्लेयर्स है स्क्वाड में एंड धीरे धीरे एक अच्छा गेम वो दिखा रहे एंड रोशन सिंह का परफॉर्मेंस पिछले बहुत सारे मैचेस में बहुत ही कमाल करा है एंड उनका गेम देखने में मजा आता है। एंड वहीं पर अगर हम लोग चेन्नई का बात करें तो उन्होंने निर्जस वास्क्यूस जैसे फॉरवर्ड प्लेयर का साइनिंग किया, जिन्होंने अभी तक कोई गोल नहीं किया, बट I think एक बार अगर वो एक बार गोल कर ले तो वो अपना टच को फिर से लाइक वापस पा सकते हैं। तो उनको बस एक गोल चाहिए करेंटली एंड व्लादिमीर कोमन जैसे प्लेयर्स है एंड डिफेंस में साफको डेमजनोविच जैसे प्लेयर्स है। तो हाँ, ओवरऑल चेन्नई डेफिनेटली बेंगलोर से करेंटली थोड़ा सा बेटर स्क्वाड है एंड बेंगलोर को अगर ये मैच जीतना है एंड अगर टॉप फोर का सपना बचा के रखना है तो काफी ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा इस मैच में। एंड देखते हैं कि फाइनली ये मैच कौन सा टीम जीतता है। सेक्शन उड़ीसा की तरफ से, तो उड़ीसा ने दो नए प्लेयर्स का साइनिंग कंप्लीट कर लिया है एंड वो दो प्लेयर्स से Dylan D'silva and Karan Amin. तो Dylan D'silva एक गोलकीपर है एंड लाइक अच्छे गोलकीपर, यंग गोलकीपर है एंड Karan Amin एक डिफेंडर है एंड लाइक उड़ीसा को अपना जो डिफेंस उसको स्ट्रॉन्ग करना ही था एंड ये ऑफिशियली अनाउंस हो चुका है। मैंने खैर बहुत पहले इन दोनों का न्यूज़ कवर करके आपको बता दिया था। And you know Karan Amin Jamshedpur में थे एंड लाइक उनको उतना ज़्यादा तो मौका मिल नहीं रहा था जमशेदपुर में, तो मेरे हिसाब से उनके लिए भी एक अच्छा डील, क्योंकि Odisha FC को अपने डिफेंस को स्ट्रॉन्ग करना है। एंड लाइक एक और मेजर प्रॉब्लम है कि अगर आप अपने डिफेंस में लाइक you know दो फॉरेन प्लेयर्स को खिला दे तो तब भी लाइक वो दो फॉरेन प्लेयर्स एनफ नहीं होंगे सिर्फ डिफेंस को मैनेज करने के लिए, क्योंकि लाइक ठीक है आपने दो फॉरेन प्लेयर को खिला दिया बट लाइक वो जो सपोर्ट मिलना चाहिए ना डिफेंस को बाकी टीम से वो नहीं मिल रहा है उड़ीसा एफसी में एंड वो फॉरेन प्लेयर्स नहीं दे सकते, क्योंकि लाइक Football चार प्लेयर्स का गेम नहीं है, आप चार प्लेयर्स के ऊपर कुछ ज्यादा ही डिपेंडेंट हो। तो यहाँ पे यंग प्लेयर्स का साइनिंग काफी मैटर करेगा मेरे हिसाब से। एंड चार पांच प्लेयर्स ये भी करेंगे उड़ीसा में अच्छा खेल रहे, उसमें से चार फॉरेन प्लेयर्स मैं हटा देता हूँ तो एक इंडियन प्लेयर जेरी का परफॉर्मेंस मुझे अच्छा लगा। नंदा कुमार भी कभी कभी कोशिश कर रहे हैं, कभी कभी लाइक इनकंसिस्टेंसी है परफॉर्मेंस में, जो कि Football में लाइक अगर आप इनकंसिस्टेंटली खेल रहे हो तो वो टीम के लिए बेनिफिट नहीं देता है। लाइक आप ठीक है अच्छा कभी कभी खेल रहे हो बट आपको कंसिस्टेंटली अच्छा खेलना होगा तभी टीम को एक ओवरऑल बेनिफिट मिलेगा। सो, यहाँ पे बहुत सारा प्रॉब्लम है Odisha FC के स्क्वाड में, जो कि लाइक स्टार्टिंग में नहीं दिख रहा था बट धीरे धीरे जैसे लीग आगे बढ़ता गया हम लोग लाइक क्लियरली देख पा रहे कि स्क्वाड में प्रॉब्लम है। अटैक बहुत तगड़ा बनाया है बट डिफेंस में वो लाइक स्पार्क डालना भूल गए। सो, अब पता नहीं Odisha FC के नए कोच कौन हो गए, क्योंकि अभी के लिए तो इंटरिम हेड कोच है एंड मेरे हिसाब से ये सीजन इंटरिम हेड कोच में ही रहेंगे, Odisha FC को नया कोच और लाने का कोशिश नहीं करेंगे। सो, जो भी हो उम्मीद करते हैं कि एटलीस्ट वो ये स्क्वाड को थोड़ा सा पकड़ के रखे एंड नेक्स्ट सीजन और अच्छा बिल्ड करे। सेक्शन East Bengal की तरफ से, तो East Bengal ने साइनिंग अनाउंस कर दिया है फ्रांसिस्को जोसे सोटा का। एंड फ्रांसिस्को जोसे सोटा मैंने बहुत पहले कवर करके बता दिया था, एक मिडफील्डर है एंड ये Amir Dervisevic की जगह में आए एंड Amir Dervisevic को रिलीज कर दिया गया East Bengal की तरफ से। सो ओवरऑल अगर हम लोग देख ले तो फ्रांसिस्को सोटा इस लाइक ठीक ठाक प्लेयर, ऐसा नहीं कि बहुत टॉप क्लास प्लेयर है एंड ये कोई लोन डील नहीं है, proper like short term contract sign किया है फ्रांसिस्को सोटा ने एंड मेरे हिसाब से लाइक ठीक ठाक डील है, ऐसा नहीं लाइक अगर हम लोग you know Marcelo का देख ले तो उनसे थोड़े से लो लेवल प्लेयर है बट वो एक फॉरवर्ड प्लेयर है एंड एक मिडफील्डर है, तो इनका रोल इंपॉर्टेंट तो काफी होगा। एंड जो भी हो देखते हैं कि इनका परफॉर्मेंस East Bengal का ओके बाकी आईएसएल के सीजन में कैसा रहता है। सो नेक्स्ट FC Goa की तरफ से तो Redeem Tlang FC Goa छोड़ के जा चुके हैं एंड लोन डील में वो उड़ीसा FC में गए। एंड Redeem Tlang जो कि 26 ईयर ओल्ड विंगर है एंड लाइक ठीक ठाक प्लेयर है। अभी तो खैर गोवा में उनको उतना ज्यादा मौका मिल नहीं रहा था एंड मेरे हिसाब से एक अच्छा डील उड़ीसा के लिए भी, क्योंकि लाइक अगर हम लोग Redeem Tlang को देख ले तो स्पीड है उनके पास, स्किल भी अच्छा खासा है एंड Odisha FC को वैसे एक विंगर का जरूरत था जो कि लाइक जेरी को प्रॉपर सपोर्ट दे पाए, क्योंकि Odisha FC के लिए मतलब ओपोनेंट्स के लिए अगर वो Odisha FC को फेस करे तो काम ईजी है कि इंडियन प्लेयर्स में उनके पास जेरी ही है जो कि अच्छा खासा ऑपरेट कर रहे विंग के साथ, तो जेरी को रोक दो आप काफी हद तक अटैक को रोक सकते हो। तो यहाँ पे अगर Redeem Tlang का entry like definitely Odisha FC को हेल्प करेगा एंड गोवा को ज्यादा इफेक्ट होना नहीं चाहिए क्योंकि लाइक गोवा के पास ऑलरेडी काफी सारे विंगर्स है एंड इस सीजन में अभी FC Goa के पास ज्यादा कुछ बचा नहीं है सिवाय मतलब you know वो सेल्फ रिस्पेक्ट के, वो एक you know अपने नेम के लिए खेलेंगे अभी गोवा। अभी चांस तो मुझे भी पता है कि मैथमेटिकली पॉसिबल है बट हम सबको पता है कि प्रैक्टिकली बहुत टफ होने वाला है ये गोवा के लिए। एंड अभी तो खैर हर एक मैच जीतना होगा एंड एक अच्छे खासे मार्जिन के साथ जीतना होगा, लाइक एक दो गोल्स, दो गोल्स के मार्जिन से मिनिमम, एक गोल से तो खैर वो कोई भी टीम जो अगर जीतता है तो एक गोल का मार्जिन तो होता ही है, बट लाइक गोवा को जीतना होगा। ये एक बहुत बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क है अभी, क्योंकि रिसेंट परफॉर्मेंस देख के लग तो नहीं रहा है कि यार गोवा हर मैच जीत पाएंगे। जहां पे अगर हम लोग ओपोनेंट्स का बात कर ले तो अभी तो खैर गोवा ने सिर्फ वीक ओपोनेंट्स खेला है सेकंड लेग में, अगर हम लोग देख ले second half of the league में अभी भी जितने भी स्ट्रॉन्ग एंड टक्कर वाले ओपोनेंट्स है वो अभी भी बाकी है, तो वहां पे FC Goa को काफी मेहनत करना होगा। एंड इस चीज के बारे में आप लोगों के थॉट्स सब कमेंट करके मुझे जरूर बताना। सबसे पहले Barcelona की तरफ से तो Barcelona ने दो डिफेंडर्स के ऊपर इंटरेस्ट दिखाया है एंड दोनों ही चेल्सी के प्लेयर्स है एंड वो दो प्लेयर्स है सीजर एस्पिलिक्वेटा एंड क्रिश्चियनसन। सो अगर इन दोनों का साइनिंग कंप्लीट कर लेते हैं Barcelona तो डेफिनेटली उनका डिफेंसिव शेप काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा एंड एक्सपीरियंस्ड प्लेयर मिल जाएगा उनको एंड टीम को भी बैलेंस करने वाले प्लेयर्स उनको मिल जाएगा, क्योंकि लाइक अटैक में उनके पास फेरन टोरेस है। अटैक एक्चुअली जावी ने संभाल लिया है पूरा बहुत अच्छे तरीके से, डिफेंस जावी संभाल नहीं पा रहा है क्योंकि डिफेंस में वैसा कोई प्लेयर ही नहीं है जो प्रॉपरली स्क्वाड को मैनेज कर सके, क्योंकि डिफेंडर्स का रोल सिर्फ लाइक डिफेंस करना तो होता ही है बट आपको नीचे से पूरा अटैक को बिल्ड भी करना होगा, क्योंकि लाइक जावी का प्लेइंग स्टाइल वैसा ही है कि थोड़ा सा लाइक नीचे से बिल्डअप करना है। एंड Barcelona का काफी हद तक you know जितने भी पुराने कोचेज है उनका प्लेइंग स्टाइल यही है कि यार थोड़ा सा लाइक you know defence से बिल्डअप करते हैं ताकि प्रॉपरली बिल्डअप हो एंड गोल कर सके। International Football में इसको काफी ज्यादा फॉलो किया जाता है क्योंकि अचानक से अगर आप अटैक करते हो तो ओपोनेंट्स के लिए भी इजी होता है। यहाँ पे ऐसा नहीं कि डिफेंस थोड़ा सा you know लड़खड़ा जाएगा, वो Barcelona के साथ करेंटली केस है, बाकी टीम्स के साथ नहीं है। तो यहाँ पे अगर इन दोनों प्लेयर्स का साइनिंग Barcelona कंप्लीट कर पाते तो डेफिनेटली उनका डिफेंस काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा एंड मेरे हिसाब से लाइक you know ये मैटर भी करता है Barcelona के लिए। एंड इस विंटर ट्रांसफर विंडो में तो नहीं होने वाला ये चीज। तो देखते हैं कि क्या समर ट्रांसफर विंडो में Cesar Azpilicueta and Christensen Barcelona में आते हैं नहीं। सेक्शन सेविला की तरफ से तो छोटा सा न्यूज है, तो Anthony Martial एक्चुअली अभी सेविला में जा चुके हैं एंड ये ऑफिशियल भी हो चुका है। सो लाइक अच्छा डील सेविला के लिए। एंड देखते हैं कि Anthony Martial का परफॉर्मेंस सेविला का ओके कैसा रहता है। एंड अभी हम बात करते हैं प्रो Kabaddi के बारे में, तो प्रो Kabaddi में कल मैच था Haryana Steelers versus Telugu Titans and again Telugu Titans ये मैच नहीं जीत पाए एंड ये मैच एक ड्रॉ में एंड हुआ है। सो लाइक ओवरऑल एक अच्छा परफॉर्मेंस दोनों टीम्स की तरफ से। एंड अगर सच बताऊं तो मैच हमेशा ही बहुत इक्वल था, कभी ऐसा नहीं लगा कि यार ये मैच एक you know team के प्रति पूरा झुक चुका है, ऐसा कभी नहीं था। एंड अगर हम दोनों टीम्स का बात करें तो तेलुगु टाइटंस का ओके अंकित बेनीवाल ने 10 रेड पॉइंट्स लिया है जो कि काफी अच्छा था। रोहित कुमार ने एक ओवरऑल परफॉर्मेंस दिखाया, लाइक तीन रेड पॉइंट, दो बोनसेस एंड तीन टैकल पॉइंट्स। आदर्श ने पांच रेड पॉइंट लिया, संदीप कंडोला ने छह टैकल पॉइंट लिया जो कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है उनकी तरफ से। एंड अगर हम लोग हरियाणा स्टीलर्स का बात करें तो विकास कंडोला ने दस पॉइंट लिया रेड में, सुपर टेन लगाया उन्होंने। रोहित गुलिया ने आठ पॉइंट लिया जिसमें से छह तो खैर सिर्फ बोनस ही था। एंड विनय ने भी एक्चुअली आठ पॉइंट लिया जिसमें से छह रेड पॉइंट था एंड दो बोनस था। मतलब रोहित गुलिया एंड विनय का जो पॉइंट्स का जो स्प्लिट है वो एकदम मतलब उल्टा है। एंड अगर डिफेंस का बात करें तो जयदीप एंड मोहित ने ही अच्छा डिफेंस किया। एंड डिफेंस में एक्चुअली तेलुगु टाइटंस बेटर थे थोड़ा सा। एंड हाँ, मैच तो ड्रॉ में एंड हुआ है एंड लाइक दोनों टीम के लिए बहुत फेवरेबल रिजल्ट तो नहीं है क्योंकि हरियाणा स्टीलर्स अगर ये मैच जीत पाते तो उनके लिए ज्यादा बेटर होता, बट वो खैर नहीं जीत पाए। एंड वो अभी थर्ड पोजीशन में आ तो चुके हैं, बंगाल वॉरियर्स फोर्थ में आ चुके हैं, तेलुगु टाइटंस मतलब जैसे थे वैसे ही रह गए, वो ट्वेल्थ पोजीशन में थे एंड ट्वेल्थ में ही रह गए। एंड अगर हम लोग आज के मैचेस का बात कर ले तो आज एक्चुअली एक मैच है U Mumba versus Bengaluru Bulls. And like काफी इंपॉर्टेंट मैच है दोनों ही टीम्स के लिए क्योंकि अगर हम लोग यू मुंबा का बात करें तो करंटली सेवन्थ पोजीशन में है एंड अगर उनको टॉप सिक्स में जाना है जो कि लाइक क्वालिफाइंग स्पॉट है तो ये मैच उनके लिए जीतना काफी इंपॉर्टेंट है। And Bengaluru Bulls number one position में है एंड अगर उनको अपना लीड बढ़ाना है तो ये मैच उनके लिए भी जीतना काफी इंपॉर्टेंट है। सो देखते हैं कि फाइनली आज के मैच का रिजल्ट क्या होता है।